देखिए आप, आज हमें करना था ओवर वैल्यूड ऑफ स्टॉक। ध्यान दीजिए, हम स्टॉक की बात कर रहे हैं और स्टॉक में भी पता है कौन सा, क्लोजिंग स्टॉक। अब ध्यान दीजिए, अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की आपसे बात करूँ तो इसके दो एस्पेक्ट हैं, उन दोनों को समझ लिया जाए। मैं आपके सामने दो साल का डेटा रखता हूँ एक एग्जाम्पल के थ्रू। चलिए मान लेते हैं ये 2010 और ये भी 2010, दैट इज बैलेंस शीट, और ये P N trading, trading P and L कुछ भी कह लो। ये आ गया 2011 और ये आ गया 2011, दैट इज बैलेंस शीट, और ये trading and profit and loss. ठीक है, मैंने यहां लिखा आपके सामने सेल्स पचास हजार, सेल्स पचास हजार है, और सपोज मैंने यहां परचेज लिखा एंड क्लोजिंग स्टॉक लिखा बीस हजार। तो आप सिंपली बात करते हैं, मान लेते हैं कोई खर्चा ही नहीं है इसके अलावा, तो ये सत्तर होगा और ये भी सत्तर, और पहले से मैं कैपिटल लेके चल रहा हूं, पहले से मेरे पास दो लाख का कैपिटल था, और इसमें अब जो भी यहां से प्रॉफिट आएगा सत्तर और तीस, चालीस आएगा प्रॉफिट, और ये प्रॉफिट यहां ऐड हो जाएगा, नेट प्रॉफिट कितने का, यानी ये दो चालीस। ठीक है, अब इसके अंदर मजे की बात यह है कि मैं बताऊं कि इसके अंदर ना एरर है। एरर है कि ये क्लोजिंग स्टॉक ना एक्चुअल मायने में देखा जाए, जो ये क्लोजिंग स्टॉक है वो एक्चुअल मायने में आप मुझे बताना एक्चुअल था ये पंद्रह का, तो क्या फर्क पड़ेगा कैलकुलेशन बताना। तो मैं क्या पूछ रहा हूं कि अगर ये एरर है, एरर क्या है कि मैंने क्लोजिंग स्टॉक लिखना पंद्रह था और लिखा बीस, ठीक है। तो आप बताइए जो मैं इस साल लिखूंगा, इस साल जब जाएगा तो ये वाला क्लोजिंग ओपनिंग स्टॉक बनेगा, हाँ के ना? और इस साल जो ओपनिंग स्टॉक लिखूंगा मैं वो बीस लिखूंगा, जो कि ये भी गलत है। और इस साल जो कैपिटल लिखूंगा वो मैं कैपिटल लिखूंगा, कितना लिखूंगा इस साल में कैपिटल दो चालीस, ये भी गलत है। समझो, बस लिंक करना आप ना, स्टोरी को लिंक करो, क्या कहना चाह रहा हूं। तो साहब अगर सही लिखता मैं तो यहां पे ये जो है ना वो आता हमारा पैंतीस, क्योंकि ये होता हमारा पैंसठ, पैंसठ में से तीस जाते तो बचते पैंतीस, समझ रहे हो? और ये पैंतीस होता तो यहां भी ऐड कितना होता पैंतीस। इसका मतलब हमारा जो कैपिटल होता वो टू थर्टी फाइव होता है ना, यही होता। अगर मैं इसके अंदर करेक्शन करने के लिए बोलूं तो सही मायने में ये होना चाहिए पंद्रह और ये होना चाहिए दो पैंतीस। तो इसको ठीक करने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, यहां मैं माइनस कर दूं पांच हजार और यहां भी माइनस क्या कर दूं, तो दोनों ठीक हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? हो जाएगा। यानी इन केस हमारा स्टॉक कभी भी क्लोजिंग स्टॉक पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक कभी भी हमारा ओवर वैल्यूड हो, ओवर वैल्यूड मतलब पंद्रह के जगह आपने बीस लिखा तो इसको बोलेंगे ओवर वैल्यूड, तो उसके वजह से दो जगह इंपैक्ट पड़ जाता है। कहां कहां पड़ता है? एक तो करंट ईयर के ओपनिंग स्टॉक में, क्लोजिंग में नहीं, करंट ईयर के ओपनिंग और करंट ईयर के कैपिटल में। समझ में आ रही है बात आपको? ये कब केस था हमारा? ओवर वैल्यूड। कब हो? ओवर वैल्यूड। तो आप देखिए यहाँ पे अगर ओवर वैल्यूड हुआ तो ओपनिंग स्टॉक में से माइनस हो जाएगा, दूसरा कैपिटल में से भी माइनस हो जाएगा। समझ में आया क्या करा मैंने? और दूसरा एस्पेक्ट देखें, अगर मैं, चलो ये वाला समझ में आ गया, इसको मैं हटा देता हूं। अब मैं फिर से एक बार ना कम करके दिखा देता हूं, मैं फिर से चेंजेस कर रहा हूं इसके अंदर, आप बताना।
ये हमारी पहले वाली कहानी आगे रिपीट होके, अब मैं इसके अंदर चेंजेस ये कर रहा हूं कि एक्चुअल में जो था ना वो जो था वो होना चाहिए था 25, लेकिन आपने कितना लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, undervalued. अगर 25 होता तो ये होता 75, और ये 75 होता तो ये होता, और ये 45 होता तो ये भी यहां 45 ही ऐड होता, और ये भी 5। अब ये जो क्लोजिंग स्टॉक था हमने 20 ले गए, लेकिन होना एक्चुअल कितना चाहिए था। तो अब मुझे ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए, 5 ऐड और यहां भी 5। तो देखिए अगर ये क्या है, undervalued, तो अगर undervalued का केस हुआ तो ओपनिंग स्टॉक में ऐड और कैपिटल में भी ऐड। मैंने एग्जांपल के साथ बता दिया, काफी बच्चों को ना समझ में नहीं आता, सर ओपनिंग में ऐड था तो क्लोजिंग स्टॉक overvalued, लेकिन आप ओपनिंग में क्यों कर रहे हो? क्योंकि सर पिछले साल का क्लोजिंग स्टॉक इस साल का तो अल्टीमेटली क्या बनना है, ओपनिंग बनना है। बिल्कुल जो बताया एडजस्टमेंट समझ में आ गया, क्लियर है?